हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही सिंपल सी, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही चटपटी सी रेसिपी लेके आया हूँ। मैगी की रेसिपी है, दो मिनट में कैसे बनती है चलिए बनाएँगे और किस तरह से बनानी चाहिए मैगी वो मैं आज आपको बताऊँगा कि आज मैं लेके आया हूँ एक चटपटा Masala Maggi, तो आज मैं वो बनाऊँगा और बहुत ही ईजी तरीके से बनाएँगे और सिंपल तरीके से बनाएँगे। तो ये चटपटा मसाला मैगी, इनमें मैगी में थोड़ा सा वेरिएशन किया है, तो ये मैगी बिल्कुल उसके फ्लेवर से थोड़ी सी हटके है, एक बार ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे दो मैगी ली है और दो मसाले दिए हैं। तो चलिए मैं बताऊंगा कि किस तरह से मैगी को बनाया जाता है। सबसे आसान तरीका और सबसे जो तरीका होता है ना कि मैगी कैसे बनाई जाती है, कई लोग गलती कर जाते हैं मैगी बनाने में। तो यहाँ पे जो है ना मैंने पानी ले लिया है एक कप, मैंने दो मैगी ली है और एक कप पानी लिया है। तो यहाँ पे मैं आधा कप और पानी डालूँगा। तो ये दोनों पाउच गर्म करने के बाद पानी को, इस दोनों पाउचों को इसमें काट के डाल देंगे। तो सबसे पहले जो दोस्तों हमें जो होता है ना, पहले पानी को अच्छे से गर्म करना होता है, तब उसके बाद आप मैगी डालेंगे ना तो बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है मैगी, नहीं तो फिर फिर टाइम लगाती है मैगी। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे मैंने पानी को अच्छे से बॉईल कर लिया है। तो अच्छे से बॉईल करने के बाद ही मैं मैगी को इसमें डालूंगा। और ये बहुत ही सिंपल रेसिपी होती है दोस्तों, हर बच्चा बना लेता है, पर कई बंदे इसको भी नहीं बना पाते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो है जो नहीं बना पाते हैं। तो इसलिए मैं एक छोटी-छोटी वीडियो भी कई बार लेके आता हूँ, ताकि आप जो चीज़ बना नहीं सकते हैं उसको भी आप इजीली बना सकें। तो यहाँ पे अब मैं मैगी डाल दूंगा। तो मैगी को चाहे तो आप क्रश करके डालिए, चाहे आप ऐसे ही डाल दीजिए, क्योंकि मुझे तो ऐसी लंबी जब ये बनती है ना तो लंबी वो फॉक से खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो अगर आप क्रश करके डालना चाहते हैं तो क्रश करके भी डाल सकते हैं। तो दोनों ऑप्शन रहते हैं, तो आप वो दोनों चीज़ देख लीजिएगा। तो इस तरह से अच्छे से इसमें डाल के अच्छे से पकाना है। तो यहाँ पे अच्छे से पका देंगे इसे। और इसे सॉफ्ट करने के लिए दोस्तों बस ज़्यादा से ज़्यादा कहने को तो दो मिनट होते हैं, पर तीन चार मिनट लग जाते हैं मैगी बनने में भी, क्योंकि यहाँ पे हम दो मैगी बना रहे हैं तो दो मैगी के दो मिनट और दो मैगी के दो मिनट, चार मिनट तो लग ही जाते हैं दोस्तों। तो ये देखिए इस तरह से बस इसे बॉयल आने तक पकाना है। और आप चाहें तो इसमें सूपी वाला रख सकते हैं। कई लोगों को सूपी मैगी खानी पसंद है तो कई लोगों को ड्राई बिल्कुल। तो ये आपके ऊपर है कि अगर आप सूपी रखना चाहते हैं तो हल्का सा इस टाइम पे इसे आप बंद कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे ड्राई बनाऊंगा, मुझे ड्राई अच्छी लगती है। तो ड्राई वाली मैगी जो होती है ना वो बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इस तरह से अच्छे से इसे पका लेना है। तो पकाने के बाद दोस्तों तीन मिनट के अंदर ये बनकर तैयार हो जाती है। तो लीजिए बनकर तैयार है। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी, इसमें कोई भी गणित नहीं है। तो दोस्तों आज मैंने एक सिंपल सी रेसिपी आपको बनाना सिखाई है। तो यहाँ ये बनकर तैयार हो गई। तो ये चटपटा मसाला मैगी मार्केट में नहीं आई थी, तो मैंने सोचा आपके साथ एक बार शेयर ज़रूर करूं। तो आप भी बनाइएगा, एंजॉय कीजिएगा। नॉर्मल मैगी से हटकर है, थोड़ा सा टेस्ट, हल्का सा टेस्ट हटकर है। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।